भिन्न का घटाना, भिन्न का घटाना कैसे लगाते हैं, तो भिन्न का घटाना देख लीजिए। जैसे तीन बटे चार माइनस पाँच बटे चार, अगर हर समान हो, हर नीचे जो रहता है उसको हर कहते हैं, ऊपर जो है वो अंश है और नीचे जो है हर है, तो अंश तीन है और हर क्या है, चार है, इसमें अंश पाँच है और हर चार है। तो देखिए अगर दोनों का हर एक ही हो तब क्या करते हैं, तो वही उतारते हैं, वही हर को उतार लेते हैं, एक हर को उतार लेंगे और ऊपर की संख्या को यहाँ लिख देते हैं। ऊपर क्या है, तीन है, माइनस क्या है ऊपर, पाँच है, तो तीन ऋण पाँच बराबर क्या होगा, तीन माइनस पाँच बराबर माइनस दो होगा, ठीक है, बटे चार, माइनस दो बटे चार। तो दो से चार को काट देंगे, दो कहने का मतलब माइनस एक बटे दो हो गया, ठीक। कैसे एक बटे दो हो गया, तो दो एक का दो हो गया, दो दूनी चार, तो माइनस एक बटा दो, ये यही आंसर हो गया आपका, ठीक है। क्या हो गया, आंसर हो गया, यही क्या हो गया, आंसर हो गया। जैसे माइनस दो बटे चार है ना, तो दो एक का दो, दो दूनी चार, तो माइनस एक बटे दो आंसर हो गया। और उदाहरण देखते हैं, दूसरा उदाहरण देख लेते हैं। ये पहला था, दूसरा उदाहरण देखते हैं। जैसे तीन बटे पाँच माइनस पाँच बटे छः, तो इसमें तो हर एक समान नहीं है, हर हर एक समान नहीं है इसमें, कहने का मतलब दोनों अलग अलग हर है, ठीक है। तो अगर दोनों अलग अलग हर है तो दोनों का लस निकालते हैं। लस कैसे निकालते हैं, देखिए पाँच और छः का लस है, तो किस संख्या से कटेगा ये, पाँच कहने का मतलब छः जो है दो से कटेगा, तो पाँच नहीं कटेगा, पाँच को इसी तरह से उतार लेंगे, दो दो से छः कटेगा, दो तिहाई छः। अब किससे कटेगा, अब तीन से कट जाएगा, पाँच नहीं कटेगा तीन से, पाँच को उतार लेंगे, तीन कट जाएगा, तीन का तीन, अब पाँच काटेंगे, पाँच एक का पाँच, ठीक है। तो कितना लसा हुआ आपका, दो गुणे तीन गुणे पाँच, दो तिहाई छः पंजे तीस, ये हो गया लस आपका हो गया, ठीक है, लस हो गया ये। तो लस यहाँ नीचे लिखते हैं यहाँ पे, ठीक है। अब पाँच से भाग देंगे लस में, पाँच से भाग देंगे लस में तो क्या आ गया, पाँच छक कितना बार गया, छः बार गया, पाँच पाँच छक तीस गुणे ऊपर जो रहता है उसी का गुणा करते हैं तीन, फिर माइनस से माइनस करेंगे। अब छः का फिर भाग देंगे तीस में, छः पंजे तीस गुणे ऊपर है पाँच, तो यहाँ पाँच लिख दिए। तो अब क्या हो जाएगा, छः त्रिक अठारह माइनस पचास है पच्चीस बटे तीस, तो अठारह माइनस पच्चीस बराबर क्या हो जाएगा, अठारह में से पच्चीस घटाएंगे तो क्या माइनस में आएगा, कहने का मतलब माइनस सात बटे तीस, क्या आया माइनस सात, सात बटे तीस, जो कि यही आंसर है। क्या है आंसर हो गया यही, ये दूसरा था हमारा। तो हमें विश्वास है कि आप लोगों को ये समझ में आया होगा। अगर न समझ में आया हो तो आप लोग कमेंट करिए, बताइए कि नहीं समझ में आया, तो हम फिर से कई उदाहरण प्रस्तुत करेंगे आप सभी के सम्मुख और आप लोग अच्छी तरह से समझ पाएंगे। लेकिन हमें पूर्ण पूर्ण विश्वास है कि आप लोग समझ ही गए होंगे। अगर कहीं पर कंफ्यूजन हो तो कमेंट करके बताइए, हम फिर से कोशिश करेंगे बताने का, ठीक है। हम मिलते हैं आप लोगों से और वीडियो में, और इस चैनल चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरह के वीडियो देखने के लिए। हम मिलते हैं दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।